सब्सक्राइब कीजिए हमारे इस Technical channel को और बेल आइकन को दबाएं ताकि आप रह सके अपडेट हमारे सारे नए वीडियो के साथ।
तो दोस्तों आज की वीडियो में हम लोग बात करेंगे bittorrent के बारे में, समझेंगे कि कैसे ये काम करता है। नमस्कार दोस्तों, मैं राहुल, आप सभी देख रहे हैं टेक चैनल glorious frog. तो कैसे हो आप लोग? तो दोस्तों bittorrent के बारे में बात करने के पहले हम लोग चलिए समझते हैं कि नॉर्मल डाउनलोडिंग सिस्टम क्या होता है। तो जब कभी हम लोग कोई फाइल को नॉर्मली डाउनलोड करते हैं, फॉर एग्जांपल मान लीजिए वन जी बी का एक वीडियो फाइल है, उसको हम लोगों को डाउनलोड करना है, तो हम जाते हैं किसी वेबसाइट पे, वहाँ पे डाउनलोड बटन होता है, उस पर क्लिक करते हैं और डाउनलोडिंग स्टार्ट हो जाता है। तो उस सिचुएशन में होता यूँ है कि उस सर्वर से हमारे कंप्यूटर तक वो जो वन जी बी की फाइल है वो छोटे छोटे पार्ट्स में डिवाइड होकर हमारे कंप्यूटर तक आते रहती है, ठीक है। अब सपोज करिए कि उस एक वन जी बी के फाइल को डाउनलोड करने वाले लोगों का नंबर बहुत ज़्यादा बढ़ गया, मतलब हज़ारों हो गए, लाखों लोग हो गए जिनको वो एक वीडियो चाहिए जो कि वन जी बी का। तो वो सभी कोई उस वेबसाइट पे जाएंगे, वेबसाइट पे डाउनलोड बटन पे क्लिक करेंगे तो सर्वर से कांटेक्ट होगा और सर्वर सभी कोई को वो वन जी बी की फाइल सेंड करने लगेगा। अब एक सर्वर है, वहाँ पे डाउनलोड करने वाले लाखों लोग हैं, तो उतने सारे लोगों को सर्वर को अगर वो फाइल को सेंड करना, तो उस सिचुएशन में क्या होगा कि सर्वर पे लोड बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा। अब जब सर्वर पे लोड बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा तो हम लोगों को जो डाउनलोड स्पीड मिलेगा वो बहुत कम होने लगेगा। अब सोचिए अगर डाउनलोड करने वालों का नंबर हद से ज़्यादा बढ़ने लगेगा और सर्वर अगर उतना ज़्यादा इफिशिएंट नहीं है, उतना ज़्यादा पावरफुल नहीं है, तो उस सिचुएशन में सर्वर जो है वो क्रैश भी हो सकता है। अब हम लोग बात करते हैं bittorrent के बारे में। तो bittorrent जो है वो इससे बिल्कुल ही अलग है। bittorrent में होता यूं है कि जैसे जैसे डाउनलोडर्स का नंबर बढ़ता है वैसे वैसे torrent का हेल्थ है वो इंक्रीज होता है और डाउनलोडिंग स्पीड भी इंक्रीज होने लगता है। यहाँ पे घटता नहीं है, बढ़ता है। अब देखिए यहाँ पे बढ़ता कैसे है। bittorrent का जो बेसिक कंसेप्ट है वो ये है कि जो डाउनलोडर्स है उनको सोर्स में कन्वर्ट करना है, यानी कि जो लोग डाउनलोड कर रहे हैं फाइल को वो लोग अपलोड भी करेंगे फाइल को। ये कंसेप्ट है bittorrent का। तो दोस्तों bittorrent जो है वो एक ऐसा इंटरनेट प्रोटोकॉल है जो कि peer to peer file sharing system को सपोर्ट करता है और जिसको बनाया गया था ब्राहिम कोहेन के द्वारा। दोस्तों यहाँ पे होता यूं है कि जब कभी भी कोई पहला फाइल जो है वो शेयर होता है तो उस समय उस फाइल का एक सीडर होता है। सीडर वो लोग होते हैं जो कि उस फाइल को अपलोड करते हैं। अब जैसे ही कोई व्यक्ति उस फाइल को डाउनलोड कर लेता है तो वो व्यक्ति भी उस फाइल का सीडर बन जाता है। अब सपोज करिए कि एक जी बी का जो फाइल है वो मुझे डाउनलोड करना है और जैसे ही मैं उस फाइल को डाउनलोड कर लेता हूँ तो मैं उस फाइल का सीडर बन जाता हूँ, यानी कि अब मैं भी उस फाइल को अपलोड करूँगा। तो इस तरह से हम देख सकते हैं कि अगर मान लीजिए डाउनलोडर्स का नंबर बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, अगर मान लीजिए लाखों लोगों ने उस एक वन जी बी के फाइल को डाउनलोड कर लिया तो वन लाख सीडर्स हो जाएंगे उस फाइल के। यानी कि जब कोई एक और डाउनलोडर आएगा, डाउनलोडर यानी कि पीयर या फिर लीचर्स उसको कह सकते हैं हम लोग, एक और पीयर आएगा उस फाइल को डाउनलोड करने के लिए, तो उस सिचुएशन में उस पीयर को वन लाख अपलोडर यानी वन लाख सीडर्स के थ्रू उसको वो फाइल पहुंचाया जाएगा।
अब दोस्तों यहाँ पे ये जो टोटल अपलोड और स्लैश डाउनलोड जो प्रोसेस है वो कैसे काम करता है उसको देखते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे bittorrent से कोई फाइल डाउनलोड करने के लिए हम लोगों को चाहिए एक थर्ड पार्टी एप्लीकेशन, जैसे कि utorrent या फिर उसको कह सकते हैं माइक्रो torrent, जो कि एक बहुत ही पॉपुलर थर्ड पार्टी एप्लीकेशन जो कि bittorrent से फाइल डाउनलोड करने में हेल्प करता है। अब दोस्तों ये जो एप्लीकेशन है ये ऐसे ही काम नहीं करता। इस एप्लीकेशन को काम करने के लिए एक फाइल चाहिए, एक स्पेशल टाइप ऑफ फाइल चाहिए और उस स्पेशल फाइल को हम लोग कहते हैं torrent फाइल। और ये जो torrent फाइल है ये torrent फाइल हम लोगों को मिलता है वैसे वेबसाइट से जो कि torrent फाइल की इंडेक्सिंग करती हैं। वैसी वेबसाइट से फॉर एग्जांपल एक्स्ट्रा torrent या फिर पायरेट बे करके जो है वेबसाइट, ये काफ़ी फेमस torrent वेबसाइट्स हैं। तो दोस्तों यहाँ पे ये वेबसाइट जो है इनके पास जो होता है बहुत सारे फाइल, जैसे मान लीजिए हमको कोई सॉन्ग डाउनलोड करना है, कोई वीडियो डाउनलोड करना है, तो उस वीडियो को हम इस वेबसाइट में सर्च करेंगे, उस वेबसाइट पे वो वीडियो मिलेगा तो वहाँ पे डाउनलोड बटन पे क्लिक करने से वो वीडियो नहीं डाउनलोड होता है, उस वीडियो का एक torrent फाइल जो है वो डाउनलोड होता है। उस torrent फाइल में जो होता है वो बहुत सारी इन्फॉर्मेशन रहती है, जैसे कि इस वीडियो में कौन कौन से पार्ट्स की ज़रूरत है वीडियो को कंप्लीट करने के लिए, ऐसे ऐसे ढेर सारी इन्फॉर्मेशन होती हैं। वो इन्फॉर्मेशन जो होता है वो torrent फाइल जो होता है हमारे utorrent जो एप्लीकेशन है थर्ड पार्टी एप्लीकेशन उसमें जाता है और थर्ड पार्टी एप्लीकेशन जो है उस torrent फाइल के अकॉर्डिंग जो होता है वो अपना डाउनलोडिंग चालू कर देता है और डाउनलोड करने लगता है वो फाइल को। तो दोस्तों यहाँ पे कंसेप्ट आता है कि स्पेशल टाइप ऑफ कंप्यूटर जो कि bittorrent use करता है, जिसको कहते हैं ट्रैकर। ट्रैकर का काम ये होता है कि वो ट्रैक करते रहता है कि किस किस कंप्यूटर्स के पास वो फाइल पर्टिकुलर फाइल डाउनलोड हो रहा है या फिर डाउनलोड करके रखा हुआ है। अब ट्रैकर क्या करता है, वो सारे कंप्यूटर्स को बताता है कि देखो तुम जो फाइल डाउनलोड कर रहे हो उस फाइल का कुछ कुछ पार्ट इस वाले कंप्यूटर के पास है, तो तुम उससे वो वाला पार्ट ले लो, या फिर तुम जो फाइल डाउनलोड कर रहे हो उस फाइल का जो पूरा डाउनलोडेड पार्ट एक इस वाले पर्टिकुलर कंप्यूटर में है, तो तुम उससे वो वाला पार्ट मांग लो। तो यहाँ पे होता ये है कि जो भी डाउनलोडर जो भी फाइल डाउनलोड कर रहा है, फॉर एग्जांपल मैं जो वन जी बी का फाइल डाउनलोड कर रहा था, उस वन जी बी के फाइल का मुझे मान लीजिए सिर्फ एक छोटा सा टुकड़ा मिला, वन एम बी का एक पार्ट डाउनलोड हो चुका है, तो वो वन एम बी का जो फाइल है वो मैं दूसरे डाउनलोडर को शेयर करूंगा और दूसरे डाउनलोडर के पास जो फाइल पहले से डाउनलोड हो चुका है उससे मैं वो फाइल मांग लूंगा। तो दोस्तों यहाँ पे होता ही है कि जो हर डाउनलोडर जो है जो भी वो फाइल डाउनलोड कर रहा है वो एक दूसरे में वो जो फाइल जो उनके पास डाउनलोड हो करके रखा हुआ है वो फाइल एक दूसरे से शेयर करने लगते हैं। और जो ऐसे कंप्यूटर्स है जिनके पास पहले से वो फाइल डाउनलोड करके रखा हुआ है तो वो वो फाइल अपलोड करने लगते हैं बाकी डाउनलोडर्स को। तो इस तरीके से क्या होता है कि जो bittorrent का जो नेटवर्क है वो हेल्दी हो जाता है और डाउनलोड स्पीड जो है वो बढ़ने लगता है। तो दोस्तों यहाँ पे कौन सा फाइल जल्दी डाउनलोड होगा ये सब हम लोग को देखने का एक शॉर्टकट तरीका है कि जिस भी फाइल का सीडर्स बहुत ज़्यादा है उस फाइल को अगर हम डाउनलोड करेंगे तो वो फाइल जल्दी डाउनलोड होगा। अब मान लीजिए कि कोई एक फाइल है जिसका वन थाउजेंड सीडर्स है, यानी कि उस फाइल को अपलोड करने वाले वन थाउजेंड लोग हैं, और अगर उसका लीचर्स मान लीजिए टेन है तो उस फाइल को डाउनलोड करने वाले दस ही लोग हैं, तो उस फाइल का सोर्स कितना हो रहा है, वन थाउजेंड लोग जो है वहां से फाइल अपलोड हो रहा है और डाउनलोड सिर्फ दस लोग से कर रहा है, तो यहाँ पे डाउनलोडिंग बहुत फास्ट होगा। अब सपोज करिए दोस्तों कि यहाँ पे कोई फाइल है जिसका सीडर्स वन थाउजेंड है मगर उसका डाउनलोडर जो है वो वन लाख है, तो उस सिचुएशन में क्या होगा कि फाइल अपलोड तो थाउजेंड्स लोग कर रहे हैं अपने फुल कैपेसिटी से, मगर वन लाख लोग जो है उस फाइल को डाउनलोड कर रहे हैं, तो वहाँ पे डाउनलोड स्पीड जो है वो घट जाएगा क्योंकि वन लाख लोग जो है उस फाइल को डाउनलोड कर रहे हैं। अब दोस्तों यहाँ पे जैसे कि कंसेप्ट के हिसाब से थ्योरेटिकल कंसेप्ट ये है कि जो डाउनलोड कर रहा है वो भी फाइल अपलोड करता है, तो आप बोलोगे कि यहाँ पे वन लाख लोग जो डाउनलोड कर रहे हैं वो अपलोड भी तो कर रहे हैं फाइल को, तो क्यों घट रहा है स्पीड। तो दोस्तों यहाँ पे सीन ऐसा होता है कि जो utorrent software है वहाँ पे एक सेटिंग है, सेटिंग में जाके आप अपने अपलोड स्पीड को कम कर सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे बहुत सारे जो लोग होते हैं वो अपने अपलोड स्पीड को एकदम one K B P S कर देते हैं, तो वहाँ पे कहने के लिए तो वन लाख लोग जो है वो फाइल डाउनलोड कर रहे हैं और एक दूसरे में उस फाइल का छोटा छोटा पार्ट शेयर कर रहे हैं, मगर वहाँ पे अपलोड स्पीड कितना, अपलोड स्पीड तो सिर्फ one K B P S है। तो एक व्यक्ति एक के बी पी एस के स्पीड से अपना फाइल अपलोड करेगा तो वहाँ पे जो अपलोड स्पीड बहुत कम हो जाएगा, तो दूसरे को डाउनलोड स्पीड भी तो कम मिलेगा क्योंकि अपलोड ही बहुत कम स्पीड में हो रहा है। उसी तरीके से यहाँ पे कंसेप्ट आता है एक्टिव सीडर्स का। तो सीडर्स में भी बहुत लोग जिनके पास फाइल डाउनलोड होकर के रखा हुआ है वो फाइल तो अपलोड कर रहे हैं मगर वो अपने फुल स्पीड से अपलोड नहीं कर रहे हैं। वो लोग भी सेटिंग्स में जाके अगर मान लीजिए अपलोड स्पीड को one K B P S करके रख दिए तो वहां से फाइल अपलोड तो हो रहा है, वन थाउजेंड लोग फाइल अपलोड तो कर रहे हैं, मगर वन थाउजेंड लोग फाइल अगर सिर्फ one K B P S के स्पीड से अपलोड कर रहे हैं तो वहां पे भी अपलोड स्पीड बहुत कम हो जाता है। तो वहां पे भी आपको जो डाउनलोडिंग करोगे जब आप, तो उस सिचुएशन में आपको जो है एक अच्छा डाउनलोड स्पीड नहीं मिलेगा और जो torrent का ओवरऑल हेल्थ जो है वो देखने के लिए आपको ग्रीन कलर से आपको बहुत अच्छा हेल्थ दिखाएगा, मगर डाउनलोडिंग जो है वहां पे अच्छे से नहीं होगा। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आप सभी को ये समझ में आ गया होगा कि कैसे क्या काम करता है। अगर आपको कुछ समझ में नहीं आया तो आप यहाँ पे मुझे कमेंट में लिख के पूछ सकते हैं, मैं आप सभी के सारे क्वेश्चन का आंसर वहाँ पे दूंगा। तो दोस्तों मिलते हैं अगले दिन नए वीडियो में, तब तक के लिए खुश रहिए, मस्त रहिए। जय हिंद, वंदे मातरम।